Hello friends, visual arts with Vinny में आपका स्वागत है। उम्मीद है आप लोग बड़े चंगे भले होंगे एंड बिल्कुल अपनी पढ़ाई में लगे ही हैं। तो दोस्तों, आपको मैं बता दूं, क्योंकि हम लोग western art की टाइमलाइन कर रहे थे, गोथिक आर्ट तक हम लोग आ चुके हैं, लेकिन इस बार मुझे गोथिक आर्ट का वीडियो देना था एंड लेकिन वो अभी टाइम पे प्रिपेयर नहीं हो पाया है। गोथिक आर्ट के ARTIST बच्चे हैं अपने, तो अपन उसको जल्दी कुछ दो चार दिन में ले आएंगे। तो आज मैं एक बड़ा अलग सा वीडियो लेके आई हूँ, ART FUNDAMENTALS पर थोड़ा सा देखते हुए कला की बहुत सारी परिभाषाएं, है ना। देखिए, मैं ये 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 इसलिए बताना चाह रही हूँ दोस्तों, एक्चुअली हम लोग बहुत बार ये टॉपिक्स हम लोग बहुत फाउंडेशन से पढ़ते हैं, is it? और हम लोग इन चीज़ों को क्या समझते हैं कि ये बहुत इजी है, है ना। ये टॉपिक हमको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हम लोगों को क्या पढ़ना है, हम लोगों को ग्राफिक्स पढ़ना है, हम लोग को एडवर्टाइजमेंट पढ़ना है, हम लोग को फोटोग्राफीज पढ़ना है और इसी पे हमको ज़्यादा ध्यान देना है। बिल्कुल सभी का ये मैंटेलिटी होती है जो नेट के लिए प्रिपरेशन करने होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आ, कितनी बार ऐसा होता है, फॉर एग्जाम्पल बहुत सारी डेफिनेशंस हैं कला की, है ना, और ये क्वेश्चन आ गया कि ये कथन किसने कहा है, तो वो भी ART FUNDAMENTALS में ही आता है, है ना, उसी में ही आता है, क्योंकि आर्ट डेफिनेशन जो प्रथम चरण है कला का, VISUAL ARTS का, मैं तो ये कहूँगी कि उसी में आता है वो, लेकिन हम उसमें कुछ ना कुछ गलत कर देते हैं और वो क्वेश्चंस का मार्क्स हम लोग गंवा देते हैं। इसलिए मैं ये समझूंगी कि ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हार्ड टॉपिक्स को ही पढ़ पढ़ के हम लोग उसको मींस अपने लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। कभी-कभी हम लोगों को FUNDAMENTALS भी बहुत बार पढ़ना चाहिए। मैं मुझे काफ़ी साल हो गए हैं FUNDAMENTALS पढ़े हुए, लेकिन मैं अभी भी बहुत बार नई नई बुक्स में से उसको पढ़ती हूँ और ये बहुत ज़रूरी भी है। हम जितनी बार उसको पढ़ेंगे उतनी बार वो हमारे लिए कम ही रहेगा, है ना। तो इसलिए ART FUNDAMENTALS भी अपने बारे में बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो हम लोग आज ART FUNDAMENTALS का कला की परिभाषाएं, कला सबको पता है कि अभिव्यक्ति है, बहुत बातें हैं, मतलब बहुत चीज़ें हैं, अलग-अलग लोगों ने बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया है। हम लोग थोड़ा सा इंटरेस्ट से पढ़ेंगे ना दोस्तों, बड़ा मज़ा आएगा, ठीक है। तो हम आज, क्योंकि मैं western art को ही अभी अपन लोग देख रहे हैं, क्योंकि हम मैंने देखा है कि इंडियन आर्ट तो बहुत सारे चैनल्स और बहुत सारे लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं उसमें, और मैंने भी देखे हैं काफ़ी चैनल्स, तो ठीक है, लेकिन आप लोगों को western art के लिए बहुत कम चैनल्स हैं और इसलिए western art का मटेरियल भी नहीं मिल पाता है। इसलिए हम बस यही कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग चलिए इसको western perspective से देखते हैं। इसका नेक्स्ट वीडियो इंडियन perspective पे रहेगा, है ना, इसका कोई वेस्टर्न और इंडियन पे नहीं, लेकिन पहले मैं western perspective के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कि किसने क्या क्या बोला है ART के बारे में, क्या डिस्क्राइब किया है, ठीक है।
तो शुरू करते हैं दोस्तों। ये चीज़ बिल्कुल सही है, हमें ART FUNDAMENTALS में ये, अ, डेफिनेशंस याद करनी होती है, लेकिन भाई हम लोग भी ह्यूमन हैं, है ना, हम भी इंसान हैं, हम इतनी आसानी से सब चीज़ें थोड़ी याद रख सकते हैं कि इसने ये कहा है, इसने ये कहा है, है ना, क्योंकि ये हमने नहीं कहा है, हमको जो वो याद रहता है जो हमने कहा है, ठीक है। तो होती है प्रॉब्लम, बिल्कुल मैं ये नहीं बोलूँगी कि ये हमारा प्रथम चैप्टर होता है दैट मीन्स ये बहुत ईजी होता है और आप लोग को याद क्यों नहीं है, है ना। तो लेकिन इनको अगर हम थोड़ा सा कुछ ट्रिक से या आपकी कोई नॉर्मल उसमें आप किसी को जोड़ लें किसी से, ऐसा करके करेंगे ना, तो ये सब्जेक्ट बहुत ईजी हो जाते हैं। मीन्स ये सब्जेक्ट को हम लोग बहुत अच्छे से मेमोराइज रख सकते हैं, ठीक है। तो कोशिश करूँगी जो मेरी पर्सनल कुछ कुछ ट्रिक्स जो अप्लाई, अप्लाई करते हैं वो आपसे शेयर कर सकूँ। अगर आपको वो चीज़ सही लगती है तो भी अच्छा है, और नहीं सही लगती है डायरेक्ट लर्न आप अच्छे से कर लेते हैं तो वो भी अच्छा है, और अपने तरफ से आपको कुछ ट्रिक बनानी है तो वो भी अच्छा है, ठीक है। लेकिन, अ, ये मुझे जिस तरह से याद रहता है तो वो मैं करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो अब बहुत ज्ञान हो गया, उम्मीद है समझ पाए होंगे जो बोल रही थी मैं। अब हम western perspective की डेफिनेशन शुरू करते हैं। हमारी फर्स्ट डेफिनेशन प्लेटो महाराज। देखिए ग्रीक का पहले बताया आपको प्लेटो, तो ये थोड़ा सा जो ये सारे, अ, philosophers चलेंगे ना, ये टाइम से चलेंगे, है ना। मतलब प्लेटो सबसे पहले लिया है क्योंकि वो ईसा पूर्व का समय था, ग्रीक के टाइम हम देख चुके हैं। प्लेटो, एरिस्टोटल, है ना, कैसे तो प्लेटो पहले आए। तो प्लेटो ने क्या दिया था भैया, कला सत्य की अनुकृति है, means art is the imitation of truth, ठीक है। इमिटेशन मतलब जो भी सच है उसकी कॉपी कला है। तो इसको मैं ऐसा याद रखती हूँ, ये तो आपको वैसे बहुत लोगों को याद रहता है, बहुत क्वेश्चंस भी बन चुके हैं इससे, लेकिन इसको मैं ऐसे याद रखती हूँ। प्लेटो, प्लेटो से मुझे याद आता है प्लूटो, है ना। प्लूटो, प्लूटो क्या है, प्लूटो, अम, प्लैनेट है, सबसे छोटा प्लैनेट था लेकिन, है ना। तो उसको मैं ये याद रखती हूँ, ऐसी मेरे को एक लाइन है, प्लूटो पहले सच था पर अब वो कॉपी बन गया है, ऐसा करके बोलती हूँ। क्यों? क्योंकि प्लूटो पहले सच था लेकिन अब वो कंसिडर नहीं करते हम। तो सच से मैं सत्य याद रखती हूँ और कॉपी से मैं, कॉपी का मीन्स वो होता है इमिटेशन, तो उससे मैं इमिटेशन याद रखती हूँ। तो art is the imitation of truth, है ना। मेरी मोस्टली चीज़ इंग्लिश वाली डेफिनेशन में होती है, लेकिन फिर भी मैं आप मतलब कोशिश करूँगी कि थोड़ा सा बता सकूँ, ठीक है। अब आते हैं उन्हीं प्लेटो के महाराज के गु-, अ, शिष्य एरिस्टोटल। एरिस्टोटल के गुरु प्लेटो थे, है ना, अ, 384 से 322 BC। अब मैं सबका टाइम नहीं बोलूँगी, टाइम आप खुद नोट करते जाइएगा, हम लोग डेफिनेशंस पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो एरिस्टोटल, उनने क्या बोला था, इमिटेशन ऑफ ट्रूथ। तो एरिस्टोटल भाई साहब क्या हैं, एरिस्टोटल भाई साहब उनके गुरु हैं, वो शिष्य हैं, तो अपने गुरु को तो फॉलो करेंगे। तो उनने भी क्या बोल दिया, कला जो है अनुकरण है, कला इमिटेशन है। इमिटेशन मीन्स उस चीज़ को कॉपी करना, ठीक है।
अब हम क्या है, अब ये है मीन्स ये अब टाइमलाइन से चलेगा थोड़ा, तो आप लोग देखते जाइएगा। सेंट ऑगस्टाइन, सेंट ऑगस्टाइन ने क्या बोला, तो बढ़िया अच्छे दिख रहे हैं महाराज ये एकदम बिल्कुल बुक्स वगैरह लेके बढ़िया। तो 354 से 430 BC का टाइम था इनका। इनने क्या बोला, तो कला आंतरिक सत्य का उद्घाटन है, art is an inauguration of inner truth, ठीक है, इनर ट्रुथ का उदाहरण है। अब इसको मैं क्या याद रखती हूँ, देखिए थोड़ी सी कहानी अजीब है लेकिन फिर भी, अगस्त, अगस्त में आता है, क्या आता है, अगस्त में फ्रेंडशिप डे आता है, अगस्त में राखी आती है, ठीक है। फ्रेंडशिप डे पे भी हम फ्रेंड्स को गिफ्ट देते हैं और राखी पे भी भाई बहन एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं। और गिफ्ट जो है हम अपने किसी के भी घर के इनॉग्रेशन में भी देखते हैं। तो इनॉग्रेशन से मैं इसको याद रखती हूँ कि कला is an inauguration of truth. Inauguration वाली चीज़ किसने बोली है, सेंट ऑगस्टाइन ने बोली है, ठीक है। थोड़ी सी वियर्ड लगेगी ये ट्रिक्स और ये सब, लेकिन फिर भी आपको अगर जो सही लगे वो आप कीजिए, ठीक है। तो प्लोटिनस ग्रीक के आए, प्लोटिनस का हमने ग्रीक में बहुत पढ़ा है, उनने भी बोला होगा कुछ कला के बारे में 205 BC से 270 BC। तो इनसे मैं कलाकृति से उत्पन्न अनुभव आध्यात्मिक रहस्यात्मक अनुभूति की अनुभव की भांति है। मीन्स जो भी हमें आर्टिस्टिक एक्सपीरियंस होता है, है ना, कलाकृति से जो भी एक्सपीरियंस होता है वो किसके भांति होता है, वो आध्यात्मिक रहस्य के भांति होता है। तो आध्यात्मिक से प्लोटिनस याद रखती हूँ, इसका कोई विशेष ऐसा कुछ नहीं है, तो मुझे याद रहता है कि ये जो स्पिरिचुअल मिस्टिकल एक्सपीरियंस वाली चीज़ है वो किसने, प्लेटो ने, प्लोटिनस ने बोला है। तो हम थोड़ा सा पढ़ेंगे तो याद हो जाता है, ठीक है। अब क्या आ गए, Saint Thomas Aquinas. Saint Saint Thomas Aquinas, देखिए कितने बढ़िया कुछ समझा ही रहे हैं अभी भी अपने को, ठीक है। तो इनने क्या बोला है बहुत अच्छे से देखते हैं। तो थॉमस से हमको याद आता है थॉमस एल्वा एडिसन, याद रखना है ना, हर किसी को याद आता है वो, उनको वो क्यों नहीं याद आते हैं पहले। तो क्या है, कलाकृति पूर्ण होने पर ही सुंदर दिखती है, अतः पूर्णता ही कला है, कंप्लीटनेस। इनने क्या बात बोली है कि कला जो है पूर्ण होएगी तभी वो कलाकृति कहलाएगी, इसलिए ART क्या है, कंप्लीटनेस है, ठीक। तो कंप्लीटनेस, कंप्लीटनेस वाली चीज़, कंप्लीटनेस पे जिसने जोड़ दिया है, एक एक वर्ड पकड़ना है, कोई भी डेफिनेशन है उसको ऐसे वर्ड टू वर्ड रटना, वो चीज़ हम कहाँ देते हैं जब हमको सब्जेक्टिव पेपर आता है, जब हमको लिखना होता है। लेकिन ये हमारा एक यही प्लस पॉइंट है कि इनमें हमको ऑब्जेक्टिव रहता है। ऑब्वियसली आपको क्वेश्चन में या कोई रीज़न एग्जर्शन वो वाले क्वेश्चन हैं, है ना, वो वाले होंगे जो भी आएंगे, तो इसमें आपको डेफिनेशन तो दी रहेगी, लिखनी थोड़ी रहेगी वर्ड टू वर्ड, लेकिन ये पूछेंगे कि ऐसा सिद्धांत किसने कहा था, तो वो हमारे प्लस पॉइंट है। हम लोगों को सिर्फ लर्न रखना है कि ये वाली चीज़ किसने बोली थी, ये वाली चीज़, हमें वर्ड टू वर्ड का नहीं है। तो इसलिए हम, मैं अपनी तरह से सलाह देती हूँ आपको कि आप लोग डेफिनेशन की थीम पकड़ो, उसको समझो कि इसकी इनने क्या बोलना चाहे। तो वास्तव में इनने भी क्या बोलना चाहे कि कंप्लीटनेस, कला एक मतलब पूर्णता से जुड़ी है।
तो इस समय ये बोलती हूँ थॉमस से थॉमस अल्वा एडिसन, उन्हें इलेक्ट्रिसिटी की खोज करी और हमें कंप्लीट किया, ऐसा। तो एक ऐसी लाइन बनाई तो थॉमस सेंट थॉमस एक्विनस ने कंप्लीटनेस के बारे में हमको बताया। ठीक, आगे बढ़े। फ्रांसिस बेकन, बढ़िया अच्छे मेरे फेवरेट हैं। देखिए ना इनके मीन्स बहुत बढ़िया इनका स्केच पोर्ट्रेट बहुत अच्छा बनता है, काफ़ी सुंदर दिखते हैं, है ना। तो 1561 से 1626 फ्रांसिस बेकन जी ने क्या बोला है तो देखते हैं। ओके, कलाओं का संबंध उस अभिव्यक्ति से है जो स्मृति और विवेक द्वारा संचालित होती है। कोई भी वो वो आ, वो चीज़ें, वो एक्सप्रेशन जो हमारी मेमोरी से और हमारी विजडम से, हमारी स्मृति से और हमारी विवेक से होती है। तो फ्रांसिस बेकन, ठीक है, तो इनका मैं क्या बोलती हूँ, देखो इसका मैं क्या सोचती हूँ, मेमोरी और विजडम दिमाग में होती है, है ना, वहाँ हम ख्याली पकाओ, ख्याली पुलाव भी पकाते हैं और ठीक है, वहाँ भी हम ख्याली पकाओ पकाते हैं और वहीं पे ही हम फ्रेंड्स को बेक करते हैं, ऐसा। तो फ्रांसिस बेकन ने क्या बोला है, फ्रांसिस बेकन से मैं मेमोरी और विजडम ऐसा कुछ याद रखती हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा कुछ कुछ चीज़ें हैं स्लाइटली, पर मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ, आप अपनी तरफ से भी कुछ जमा सकते हैं फ्रांसिस बेकन को लेके और मेमोरी और विजडम को लेके हमको इस चीज़ को जमाना रहेगा। आगे होप्स, होप्स अंकल देखिए बहुत अच्छे लगते हैं मेरे को, कितने सुंदर हैं, है ना, इनका फ़ोटोज़ वगैरह बिल्कुल, बाल बहुत बढ़िया है। 1588 से 1679 होप्स, इनका क्या है, तो मैं तो सीधे बोलती हूँ, ये बोलते हैं कला में नैतिकता आवश्यक है, कला में मोरालिटी आवश्यक है। अब अपन इसको क्या बोल सकते हैं दोस्तों, तो हम ये बोल सकते हैं कि हॉब्स से याद आती है हॉबी, हॉबी हर किसी को पता है, और हॉबी नैतिक होनी चाहिए, ये एक लाइन है। हॉबी में क्या होना चाहिए, हॉबी में नैतिकता होनी चाहिए। तो वो हॉबी, होब्स क्या बोलते हैं कि कला में नैतिकता, मॉरलिटी होनी चाहिए, ठीक है। अब आते हैं बॉमगार्टन, बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब अच्छे हैं ये भी, इनने भी बहुत सारे एजर्शंस वो दिए हैं। तो 1714 से 1762 बॉमगार्टन जी, इनने क्या बोला है, तो इनने किस पर फोकस किया देखिए, तो कला प्रकृति की अनुकृति है, इमिटेशन है, सेम चीज़ जिसे कल्पना द्वारा व्यवस्थित किया जाता है। अब इमिटेशन वाली चीज़ तो बहुत हो गई, इमिटेशन को फोकस करेंगे तो, तो हमको प्लेटो एरिस्टोटल याद आएगा, लेकिन इसमें क्या फोकस हो रहा है, art is an imitation of nature, जो कि किसके साथ ऑर्गेनाइज होता है, इमेजिनेशन से, कल्पना से। तो हमको इसमें किसको फोकस करना है, कल्पना को, लेकिन कल्पना के साथ ही इमिटेशन ऑफ नेचर भी चाहिए। देखिए आप थोड़ी सी अगर उस चीज़ को समझ पा रहे होंगे तो मैं यही कहना चाह रही कि इसमें हमको दो चीज़ याद रखनी, एक तो प्रकृति की अनुकृति, मतलब जैसी चीज़ उसने बोली थी, किसने, एरिस-, प्लेटो ने, एरिस्टोटल ने बोली, और दूसरी चीज़ कल्पना, जो चीज़ अभी मतलब हम आगे देखेंगे जो और एक दो लोगों ने बोली है, जैसे शैली है और आगे एक और, तो <clears throat> हमें ये दो चीज़ किसने बोली? वो बॉमगार्टन ने बोली। अब ये कैसे याद रखेंगे? तो बॉमगार्टन से याद आता है गार्डन। नॉर्मली गार्डन में क्या है, गार्डन में बैठ के जब हम लैंडस्केप करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम उस प्रकृति की अनुकृति करते हैं। तो एक तो मुझे प्रकृति की अनुकृति याद आ जाए अपने को, और दूसरी चीज़ जब हम गार्डन में वही उसी गार्डन में हम जब घूमते हैं तो हम कल्पना करते हैं, इमेजिन करते हैं, सबसे बड़ी चीज़ वही है। तो गार्डन में घूम के हमें अनुकृति करनी है और हमें इमेजिने इमेजिन करना है, हमें उसकी सॉरी कल्पना करनी। तो ये दो चीज़ क्या है भैया, गार्डन में घूम के अनुकृति करनी है और कल्पना करनी है। तो क्या हो जाएगा, बॉमगार्टन ने ये चीज़ कही है। ठीक, अब आते हैं विंकलमैन। ठीक है, 1716 और 1761, इनका डेट ऑफ, इनका लाइफ कितना अच्छा है देखिए, ऐसे वाले मेरे को अच्छे से याद रहते हैं, है ना, अपन उल्टा सीधा बस एक समान। तो विंकलमैन, विंकलमैन क्या बोलते हैं, कला अपने समय की संस्कृति की अभिव्यक्ति है। जो भी ऑब्वियसली बहुत बढ़िया डेफिनेशन है, डेफिनेशन को समझिए, समझने समझा भी रहे हो साथ में, लेकिन एक बार लिंक कैसे करें कि किसने क्या बोला है, ये तो आप थोड़ी समझ के याद कर सकते हैं, इसको तो रटना ही पड़ता है, और रटे रटना रट अपन पाते नहीं हैं, तो इसलिए अपन उसको ट्रिक बना के जोड़ लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, तो कला अपने समय की संस्कृति मीन्स आपका वो जो भी समय है, जो भी समय था, चाहे प्रिमिटिव मैन का समय हो लिया, चाहे हमारा एंशिएंट टाइम हो गया, चाहे मेडिवियल पीरियड हो गया, है ना, चाहे कंटेम्प्रेरी, चाहे मॉडर्न पीरियड अभी का हो गया, चाहे तो जो भी है उस समय की जो संस्कृति रहेगी वो उस समय की कला होती है। सिंपल सी बात है, वो वही बोल रहे हैं कि उस समय की कला। तो हम इसमें क्या देखते हैं, मेन संस्कृति को वो लोग हाईलाइट कर रहे हैं, टाइम की संस्कृति को। ठीक है, तो विन से याद आता है जीत, जीत से याद आती है भारत, और भारत से याद आता है संस्कृति। ठीक है, भारत अपनी संस्कृति की जीत, आ, मतलब भारत ने जीत से अपनी संस्कृति को हासिल किया है, ऐसे करके हम उसको कुछ भी एक लाइन बनाई है बढ़िया सी, तो इसको अपन ऐसे याद कर सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं कांट। कांट, तो कांट भैया देखिए, कांटे बहुत दुख देते हैं, कांट से यही याद रखना, कांटे बहुत दुख देते हैं, लेकिन ये हमारा कांटा <laughs> अलग है। कैसे? कला आनंद है, इससे लाभ हानि का विचार नहीं होता। मीन्स कला आनंद है, उसमें कोई प्रॉफिट और लॉस नहीं होता। तो ये हमारा कौन सा कांटा है? ये हमारा कांटा वो है जो आनंद प्राप्त कर देता है और उससे ना ही कोई प्रॉफिट होता है ना ही कोई लॉस होता है। तो हम इसको क्या बोलेंगे? Art is a pleasure, it does not consider profit and loss. उसको हम क्या बोलेंगे कि यह कांटा आनंद देता है, इससे ना कोई प्रॉफिट होता है ना कोई लॉस होता है। तो हम ये किसने बोला? काटा कांट ने बोला है। सॉरी कांट जी को, कांट अंकल को सॉरी बोलिए, लेकिन हमें लर्न करने के लिए करना रहता है, ठीक है। सब लोग जब भी एक बार ये बोलना ना तो एक बार उनको सॉरी बोल दीजिएगा कि सॉरी अंकल, लेकिन हमें लर्न करने के लिए ये करना पड़ेगा, हम आपको कांटा नहीं बोल रहे, हम आपको आनंद वाला कांटा बोल रहे हैं यार। तो कला आनंद है, इससे लाभ हानि का विचार नहीं होता, ठीक है। अब अगला देखते हैं कौन है, J E Lessing, G E Lessing 1729 से 1789। ये भी बड़े अट्रैक्टिव बंदे हैं, देखिए मीन्स मतलब उनका हेयर कट देखिए आप कितना ही बढ़िया है, पेंटिंग बनाएंगे तभी कितने सही लगेंगे एकदम, ठीक है। तो देखते हैं लेसिंग जी ने क्या बोला है, कला का सर्वोच्च लक्ष्य आनंद प्राप्ति है। अब देखिए उनने आनंद का बोला था लेकिन साथ में प्रॉफिट एंड लॉस भी बोला था, तो हमने उनको कांटा बोल दिया है, है ना, कि प्रॉफिट लॉस भी तोल रहे हो भाई तो आप काटा हो, है ना। लेकिन अब हम क्या बोल रहे हैं कि इनने किसको फोकस किया है, इन्हें सिर्फ आनंद को फोकस किया है, सिर्फ प्लेजर को फोकस किया है। तो इनका कहने का मतलब है कि कला का सर्वोच्च लक्ष्य आनंद की प्राप्ति है। तो इनका नाम क्या है, लेसिंग। लेसिंग से याद रखिए, जी ई लेसिंग नहीं, मतलब जो भी चीज़ आप उसको याद रखो, मीन्स एक उनका सरनेम या बैक नेम उसको भी याद रखेंगे तो भी याद रहेगा। लेसिंग, लेसिंग से होता है सिंग, सिंग मतलब गाना गाना, और उससे हमें आनंद प्राप्त होता है। तो क्या होता है, सिंग करके मीन्स हिंदी इंग्लिश हिंदी मिक्स कीजिए, सिंग करके आनंद की प्राप्ति होती है। तो कला का सर्वोच्च लक्ष्य आनंद की प्राप्ति है। The highest goal of art is the attainment of pleasure. Leibniz, देखिए फेस इनके तो एकदम ऐसे ऐसे हेयर स्टाइल रखते थे, बिल्कुल एकदम शानदार, ठीक है। तो इनका थोड़ा सा देखते हैं। लेबनीज, कला से नैतिक उत्थान होता है, हितानी होता है। तो art leads to moral uplift, moral uplift की जो बात करते हैं वो लेबनीज करते हैं। इसका ऐसा कुछ विशेष बनाया नहीं है, तो आपको कुछ लगे तो बताना, आप कुछ नया बना के मुझे कमेंट सेक्शन पे बता देना इनका, है ना, लेबनीज का। ये आपका टास्क है कि कुछ भी एक अच्छा खासा जोड़ जाड़ के इनके लिए कुछ ट्रिक बना देना ताकि इनको भी अपन हमेशा याद रखें, ठीक है। सब लोग बिल्कुल comments section में कर देना, मैं उसको पिन कर दूंगी ताकि कोई भी व्यूअर्स रहेंगे वो ये वीडियो के बाद वो भी देख लेंगे, तो उनको ये जो एक हमारा ड्रॉबैक रहा है वो भी पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो लेबनीज ये सबका टास्क है, इस, इस, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और इसको देख देख के कोई सी भी एक ट्रिक बना देना, ठीक है। जो भी एक दो अपन छूटे हैं उसकी ज़रूर बताइए, बनाइएगा। अब आते हैं शाफ्ट्सबरी, शाफ्ट्सबरी 1671 से 1713। इनने क्या बोला है, कला का संबंध नैतिकता, कला का नैतिकता से आंतरिक संबंध है, ठीक है।
तो इसमें हमको क्या करना है, देखिए शाफ्ट याद नहीं रहता, शाफ्ट दूसरी चीज़ होती है ब्यूरी, ब्यूरी से याद रखो ब्यूरीड, ब्यूरीड करना मतलब गाढ़ना, ठीक है। ब्यूरीड का मतलब क्या होता है, गाढ़ना। तो और गाढ़ना, गाढ़ते कहाँ पे है, अंदर। तो अंदर एक तो चीज़ हो गई इसका आंतरिक इंटरनल, और हमको इसमें क्या करना है, क्या याद रखना है, नैतिकता को गाढ़ना है, नैतिकता को गाढ़ना है। गाढ़ना से हमको याद रखेंगे अंदर भी है गाढ़ना, आंतरिक मतलब नैतिकता से आंतरिक संबंध है, और उसी गाढ़ने को हम इंग्लिश वर्ड में लेंगे ब्यूरी, और ब्यूरी से किसने बोला ये, शाफ्ट्सबरी ने, ठीक है। तो art has internal relation with morality, morality से उनका इंटरनल रिलेशन है। इंटरनल ब्यूरी का मतलब इंटर्न मतलब इंटरनल अंदर, और मोरालिटी को हमको ब्यूरी ब्यूरिड करना है, दैट मीन्स हमको मोरालिटी को अंदर डालना है, इंटरनल रखना है। और बोला किसने, शाफ्ट्सबरी ने, ठीक है। तो थोड़ा बहुत ऐसा ही है। एडिसन, एडिसन ने क्या बोला है, कला मनोभावों को उत्तेजित कर आनंद प्रदान करती है। Art stimulates emotions and give pleasure, ठीक है। एडिसन से सन याद रखते हैं, है ना, मनोभावों को उत्तेजित करती है, मतलब अपने अंदर जो इमोशंस होते हैं उसको उत्तेजित करती है और प्लेजर देती है। तो एडिसन से सन याद रखती हूँ, सन अपने फादर के साथ इमोशंस शेयर करता है एंड उसी चीज़ से उसके पिता को प्लेजर भी मिलता है, <laughs> ऐसा कुछ है, ठीक है। तो ऐसा याद रख रखा है कि बेटा, बेटा अपने पिता के साथ इमोशंस शेयर करता है और उसी से उनके पिता को आनंद भी मिलता है, ठीक है। आगे जॉर्ज बर्कली, इन्हें क्या बोला है देखते हैं। कला ईश्वरीय है, इसके कारण हमें संवेदनाओं का ज्ञान होता है, ठीक है। जॉर्ज बर्कली इन्हें कहा है कि कला जो है डिवाइन है, इनके कारण हमें सेंसेशंस का जो संवेदना है उसका, उसका नॉलेज होता है। तो जियो, क्योंकि ये जियो से चालू हो रहा है तो हम इसको जियो से गॉड ले लेती थी, ईश्वरीय हो जाता था। और सेंस ऑर्गन बर्कली क्ली के ई वाई जो है, इंग्लिश में ही देखा था इसको, ई वाई दिख रहा है ना आपको, ये एक मिनट, ये ई वाई, इससे हम बना लेते थे आई, और आई क्या है, सेंस ऑर्गन है, तो इसलिए हम सेंसेशंस याद रख लें, ठीक है। इसका कुछ और बेटर मिले तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। थोड़ा बहुत जो है उसको हम मैं शेयर कर रही हूँ बस, और कुछ नहीं। आगे हडसन, हडसन जी क्या बोलते हैं ये भी इनको भी देख लेते हैं। क्या बोल रहे हैं आप, कला अनुकृति को सौंदर्य प्रदान करती है, है ना, कला अनुकृति को सौंदर्य प्रदान करती है। That means art provides beauty to the imitation. Hudson से एक ही चीज़ याद रहती है, इंग्लिश का ही जैसे देखते हैं, हट, हट, एक मिनट, हट, हट क्या होती है? इस तरह की झोपड़पट्टी होती है ना, हम लैंडस्केप में जो बनाते हैं, ठीक है। तो आ, हट है, हट से आप याद रखिए हडसन, और सॉरी हडसन से आप याद रखिए हट। और हट क्या करती है? तो हट लैंडस्केप में अनुकृति करते हैं हम। हट जो है एक सौंदर्य प्रदान करती है अपने लैंडस्केप पे और असली की अनुकृति होती है वो मीन्स। तो ART जो है हट, हम क्या बोलेंगे, हट सौंदर्य प्रदान करती है और एक अनुकृति होती है, तो इसको हम जोड़ सकते हैं, ठीक। अब आते हैं विलियम होगार्थ। विलियम होगार्थ क्या बोलते हैं? कला का आनंद विविधता में है। The pleasure of art is in diversity. Hogarth से एक ही चीज़ याद कर सकते हो, अर्थ, होगार्थ और अर्थ, इनका राइम मिलता है अर्थ, और अर्थ क्या है? अर्थ डाइवर्स है, अर्थ में डाइवर्सिटी है, ठीक है। तो ये विलियम होगार्थ ने कहा था। अब देखते हैं हम, एक मिनट, हम्म, डेविड ह्यूम, ये क्या बोलते हैं? देखिए बहुत बढ़िया, अच्छे हैं ये भी बिल्कुल। तो ये बोलते हैं कला संवेग है जो हमें सौंदर्य की वास्तविक अनुभूति कराती है। कला क्या है भाई? Art is an emotion that give us real feeling of beauty. एक मतलब एक वो इमोशन है जो हमें एक असली फीलिंग देती है ब्यूटी के लिए, सौंदर्य के लिए, एस्थेटिक्स भी ले सकते हैं उसके लिए, ठीक है। तो ये आप इसका भी देख लीजिएगा, थोड़ा सा इसका नहीं है मेरे पास, ठीक है। अब स्चिलर, स्चिलर क्या बोलते हैं, स्चिलर जी क्या बोलते हैं, 1759 से 1805 के हैं। ये क्या बोलते हैं? मानव मन में स्थिति क्रीड़ा प्रवृत्ति की कला है। मानव मन में जो स्थिति है, art is the only trend in human mind. मतलब मनुष्य के दिमाग में बस एक स्थित क्रीड़ा है, क्रीड़ा मतलब एक ट्रेंड, ट्रेंड तो ट्रेंड से याद रखती हूँ मैं, कैसे आ, कैसे देखिए, ह्यूमन, मानव मन को कर लो आप, क्या करोगे, ट्रेंड इन ह्यूमन। तो मनुष्य का दिमाग चिल रहता है, आजकल बहुत सब चिल करते हैं ह्यूमन, तो ह्यूमन चिल रह के रहते हैं और यही आजकल का ट्रेंड है, चिल करना, जस्ट चिल। तो चिल कर, ह्यूमन चिल करते हैं और ये आजकल का ट्रेंड है, ठीक है। तो art is the only trend in human mind. कुछ कुछ चीज़ें इंग्लिश से भी याद कर लिया करो दोस्तों, ठीक है। जो लोग जुड़ने का बोलते हैं तो आप बिल्कुल telegram channel से जुड़ सकते हैं VISUAL ARTS with Vinny से, एंड अगर चाहें तो इंस्टाग्राम पे भी इस तरह का मैसेज मुझसे कर सकते हैं अगर कुछ भी आपको डाउट हो तो, ओके। अब आते हैं आगे, विलियम वर्ड्सवर्थ। विलियम वर्ड्सवर्थ जी क्या बोलते हैं, आइए देखते हैं।
कला बलवती तथा प्रभावशाली भावनाओं का सहज उच्छलन है। मन की प्रशांत अवस्था में मनोभावों के अनुस्मरण से वह उत्पन्न होती है। Art is a comfortable eruption of strong and powerful emotions. जो भी अंदर अपने बहुत स्ट्रॉन्ग और पावरफुल इमोशन आते हैं, मनोभाव आते हैं, उसको ही मतलब बयान करने का एक बहुत कंफर्टेबल है वो। In the pacific state of mind, एक नॉर्मल स्टेट दिमाग के, it arises from recollection of emotions. Emotions को वापस रिकलेक्ट करके उससे अराइज होती है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी है, इसके लिए थोड़ा सा लर्न करना टफ हो जाता है, लेकिन नॉर्मली आप इसको लर्न कर सकते हैं। हीगल, हीगल ने क्या बोला है, तो देखिए, कला अब सॉरी अधिभौतिक सत्ता को व्यक्त करने का माध्यम है। Art is the medium to express non material authority, है ना। जो नॉन मटेरियल है, अधिभौतिक सत्ता है, उसको हम आ, उसको मीन्स वो कर सकते हैं, उसको बयान करने का वो है। तो हीगल, हीगल से याद आता है ईगल, है ना, नॉन मटेरियल, जो कि मटेरियल नहीं है, नॉन मटेरियल है, उसको जो हम शो करते हैं, मटेरियल चीज़ तो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हीगल ने बोला था कि मटेरियल थिंग्स जो है वो तो हम देख रहे हैं सब जगह, ठीक है, वो चीज़ मटेरियल, लेकिन जो चीज़ मटेरियल नहीं है उसको बयान करने की चीज़ क्या है, कला है। तो उनने ये चीज़ बोली थी। तो हीगल, हीगल से याद आता है ईगल, ईगल तो होती है, ईगल पक्षी है, ईगल क्या होता है, तो ईगल मटेरियल है, उसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, है ना, लेकिन ईगल मटेरियल है, उसी तरह हीगल क्या होगा, नॉन मटेरियल होगा, ठीक है। तो थोड़ी सी चीज़ें ऐसी, तो हीगल नॉन मटेरियल है, ऐसा याद रखना है, हीगल नॉन मटेरियल। तो art is a medium to express, वो क्या बोलते हैं, एक्सप्रेस वाली चीज़ तो ऑलमोस्ट सब बोलते हैं, लेकिन किस चीज़ से जुड़े हुए हैं उसको तो क्या बोलेंगे, हीगल नॉन मटेरियल है, ठीक है। तो Hegel is art is a medium to express non material authority. Shelley, Shelley को बताया था पहले, सॉरी, शैली क्या बोलते हैं भैया, शैली 1792 से 1822। कला कल्पना की अभिव्यक्ति है। एक्सप्रेशन तो सब बोलते हैं, लेकिन क्या मेन चीज़ बोलते हैं, तो मैं पहले आपको बताया था कि ऐसा इमेजिनेशन बहुत लोग बोलेंगे, लेकिन हमको मिक्स भी करना है, ठीक है। तो उसमें तो वो था, अब ये इसमें ये क्या बोल रहे हैं, सिर्फ कि ये इमेजिन करता है। Art is the expression of imagination, कल्पना करती है, है ना, इनने एक्सप्रेशन को दिया। तो इससे याद रखिए, देखिए शैली से भी याद रखो या तो शी से याद रखो। शैली भी गर्ल का नेम ऐसा होता है, और शी से याद रखो, शी मतलब गर्ल, और गर्ल बहुत इमेजिन करती है, बोलते हैं कल औरतें लड़कियां बहुत कल्पना करती हैं, तो शी से फीम फेमिनाइन फॉर्म, और वो बहुत कल्पना करते हैं। हेनरिच हाइन, इनने क्या बोला है, आइए देखें ज़रा सा। तो कला सौंदर्य प्राकृतिक पूर्णता का नाम है, है ना, जो कंप्लीटनेस पहले उनने बोला था एडिसन ने, है ना, हम बोलते हैं ना एडिसन ने कंप्लीट किया है वैसे, सॉरी थॉमस एक्विनस ने, एडिसन से याद आता है, सॉरी, तो उनने बोला था जैसे कंप्लीट करने का, वैसे ही हम बोलते हैं कि इनने भी बोला था कि प्राकृतिक पूर्णता का नाम है, निरपेक्ष सत्य है मीन्स, लेकिन साथ में क्या बोला था, निरपेक्ष सत्य भी है, इंद्रियों के कारण ही यह सौंदर्यपूर्ण वस्तुओं का सामना करते हैं। अब इनने दो तीन चीज़ बोल दी, एक सेंसेशन, दूसरा सच और तीसरा प्राकृतिक पूर्णता। Art is the aesthetic name of natural perfection which with absolute truth due to the senses we encounter beautiful things. ठीक है, तो इसको भी लर्न करिए, कुछ चीज़ अगर इसका कुछ आपको लगे तो मुझे ज़रूर बताइएगा। ठीक है, अब हमारे जॉन रस्किन सब जानते हैं, 1819 से 1900 के बीच में इन्हें क्या बोला है, कला आह्लाद की अभिव्यक्ति है, art is an expression of joy. Joy से याद रखिए, देखिए रस्किन, रस से रस्किन, रस्किन से रस, रस क्या प्रदान करता है, जॉय प्रदान करता है, हिंदी में आपका वही आह्लाद। ठीक है, तो art is an expression of joy, joy से रिलेटेड किसने बोला है, रस्किन ने। रस, रस जॉय प्रदान करता है, रस मतलब वही। ठीक, टॉलस्टॉय बहुत अच्छे अंकल जी हमारे, इनने बहुत सारे डेफिनेशंस दिए हैं ना। इन्हें देखिए medium of expression with line, form, action, है ना, ये इनकी एक बड़ी डेफिनेशन है, बहुत जगह मिलेगी। लेकिन एक बहुत सिंपल चीज़ एक और भी उनने बोली है, जो है कला भावों का संप्रेषण है, means art is a communication, communicating. ठीक है, एक जो है वो भी बोला है उनने, एक्सप्रेशन थ्रू लाइन, फॉर्म, है ना, या शेप, ये जो है ये, ये क्या होता है, ART होता है, ये भी उनने बोला है। और आ, मतलब उसका मतलब उनने ये बताया है कि अगर हम किसी भी लाइन, शेप, फॉर्म से कुछ चीज़ एक्सप्रेस कर रहे हैं, वो जो वो देखने वाले पे भी जब वो सेम इम्प्रेशन क्रिएट करेगा तब वो कला होगी। ऐसी उनने एक डेफिनेशन दी। एक जो है ये कम्युनिकेटिंग की है। तो हम इसको क्या याद रखेंगे, टॉल्स्टॉय से टॉय, मतलब क्या होता है टॉय, खिलौना सब खेलते हैं, और टॉय क्या करता है, टॉय कम्युनिकेट करता है, है ना। टॉय से हम कम्युनिकेट भी करते हैं, आजकल बहुत कम्युनिकेट वाले टॉय आते हैं, तो हम क्या बोलेंगे, टॉयज़ कम्युनिकेट करते हैं, है ना, मतलब भावों का संप्रेषण करते हैं, जो भी आप लीजिए। तो टॉल्स्टॉय का क्या हो जाएगा, ART इज़ अ कम्युनिकेटिंग। अब देखते हैं हम्म, फ्रेडरिच नित्शे, है ना, इनने क्या बोला है, कला अभिव्यक्ति है जिसे कलाकार अपने अनुसार करता है। ठीक है, तो फ्रेडरिच से आ, कला क्या है भाई, वो अभिव्यक्ति है, वो एक्सप्रेशन है जिसको वो अपने अकॉर्डिंग, अपने दिमाग के अकॉर्डिंग, अपने मन के अकॉर्डिंग रचता है। ये किसने बोला, फ्रेडरिच ने। अब इसको कैसे याद रखें, तो फ्रेडरिच, एक चीज़, एक वर्ड याद रख लीजिएगा तो भी हो जाता है काम। फ्रेडरिच से याद आएगा रिच, रिच मतलब धनवान, और धनवान हर चीज़ अपने हिसाब से करता है, है ना। तो धनवान के मतलब रिच के अनुसार क्या है कि कलाकृति वो है जो वो अपने अनुसार अभिव्यक्त करता है। अभिव्यक्ति तो बहुत चीज़ में आएगा, और इसलिए इन्हीं सब चीज़ों से हम लोगों ने क्या निष्कर्ष निकाला है, मीन्स कोई भी बुक्स है आपका जो आर्ट डेफिनेशन वाला चैप्टर होता है ना, उसके बाद आपका यही निष्कर्ष निकलता है कि कला ओवरऑल अभिव्यक्ति है या अनुभूति की अभिव्यक्ति है, मीन्स इम्प्रेशन का एक्सप्रेशन है। तो वही चीज़ें हम लोग देखते हैं और उसी से हम मतलब मोस्टली डेफिनेशन में एक्सप्रेशन आएगा, है ना, लेकिन हमें किससे क्या जुड़ा हुआ है, किसने क्या तर्क दिया है, वो हमारे लिए बहुत हेल्पफुल हो जाता है। ठीक, सिगमंड फ्रॉड फ्रायट उनने क्या बोला है, आइए देखते हैं। कला अचेतन मन की अभिव्यक्ति है। देखिए ये भी अभिव्यक्ति है, लेकिन कौन सा अचेतन मन की, जिसे रंगों और रूपों से कलाकार व्यक्त करता है। ठीक है, विभिन्न रंगों और रूपों से होगा, है ना। तो कला क्या है? कला is an expression of unconscious mind express by the artist in colours and themes. तो फ्रॉड, फ्रॉड से याद आता है मुझे, फ्रॉड इंसान, है ना। सॉरी अंकल, लेकिन आपको फ्रॉड बोलना पड़ेगा क्योंकि आपका नाम ही ऐसा है। ठीक है, तो फ्रॉड, फ्रॉड का मन अचेतन होता है और वो अपने अलग-अलग रंग और रूप दिखाता है। तो आर्ट उनका अनकॉन्शियस माइंड होता है और वो कैसे एक्सप्रेस करता है, अलग-अलग कलर्स और फॉर्म से, रंग रूप उसके अलग-अलग होते हैं। ठीक है, जो फ्रॉड होता है, फ्रॉड को क्या बोलते हैं, जो अलग-अलग रंग रूप दिखाता है, he is fraud, that means he is not correct, he is not real. तो रियल जो नहीं होता उसके बहुत रूप होते हैं। तो फ्रॉड अंकल क्या बोलते हैं, फ्रॉड अंकल का भी मन हमेशा अचेतन रहता है और बहुत रंग रूप है। ठीक है, अल्फ्रेड एडलर इनने क्या बोला है, तो कलाहीनता की भावना से मुक्ति पाने के लिए किया गया श्रेष्ठता कार्य, मतलब अगर, अगर आपके अंदर हीन भावना आती है तो, अम, उसके लिए मतलब श्रेष्ठता का वो इतना उसको उससे बेटर करने के लिए वो कार्य है, अतः यह चेतना की की गई प्रक्रिया है। तो हम बस इनको ऐसे याद रख सकते हैं कि जो अल्फ्रेड अंकल हैं, art is an act of superiority done to get rid of inferiority complex, जो हमारे अंदर इंफीरियरिटी आती है उससे हटने का, है ना, अम, काम है। Hence it is a process done in consciousness. ठीक है, तो हम इनको क्या बोलते हैं भाई कि अल्फ्रेड अंकल हैं, उनने हीन भावना से मुक्ति पाने के लिए बहुत श्रेष्ठ कार्य किया है। इससे याद रखिए, है ना, हीन भावना वाली बात, उनने अल्फ्रेड ने हीन भावना से मुक्ति पाने के लिए श्रेष्ठ कार्य किए हैं। ठीक, अगला देखें ये क्रोचे, देखिए ये सब टाइम से है, है ना, मतलब टाइमलाइन के अकॉर्डिंग चल रहे हैं हमारे philosophers, ठीक है। लेकिन क्रोचेट अंकल की बात बहुत इंपॉर्टेंट होती है, छोटे-छोटे बच्चों को भी जानते हैं क्या है उनका। तो उनकी सीधी सी बात है जो मैं अभी बोल रही थी, भावों की अभिव्यक्ति, इम्प्रेशन, एक्सप्रेशन ऑफ इम्प्रेशन, जो भी इम्प्रेस पड़ रहा है उसको आप एक्सप्रेस कीजिए। तो क्रोचे से याद रखिए, क्रोचेट्स मेकिंग आप जानते हैं, जो मन में जो इम्प्रेशंस होता है उसको हम क्रॉचेट मेकिंग के उससे एक्सप्रेस करते हैं। तो crochet is a type kind of art और उससे हम इम्प्रेशन को एक्सप्रेस करते हैं। क्रोचे वाली चीज़ को ज़्यादा लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत छोटी सी चीज़ है और सबको पता है, बहुत सीधी सीधी सारी चीज़ है ये। अब आते हैं कार्ल गुस्टाव जंग, इन्हें क्या बोला है, आइए। कला स्मृतियाँ प्रतीकों मिथकों द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है, है ना। Art is a work expressed by memory, symbols और मिथ्स। तो इसको आप क्या है ना, जो भी मतलब स्मृतियाँ हैं ऑब्वियसली जो हम भूल जाते हैं, जो प्रतीक हैं, जो माइट्स हैं, है ना, मिथक हैं, उसके द्वारा मीन्स हम जो अभिव्यक्त करते हैं उसको किया गया, जो उसके द्वारा किया गया कार्य कला होता है। इससे क्या याद रखोगे, जंग, जंग, इनका कुछ अलग सा नाम क्या है, जंग। तो हम क्या बोलते हैं, बहुत सारी कितनी बार ऐसा बोलते हैं, मेमोरीज मतलब स्मृतियाँ, प्रतीकों, मिथकों पर जंग लग जाता है, जंग लग गया, याद करो। तो स्मृतियाँ, प्रतीका, प्रतीक, मिथक, इन पे क्या हो गया, इन पे जंग लग गया, ठीक है, ऐसे याद रखिए। बाकी ठीक है, डेफिनेशन याद रखते हैं तो बहुत बढ़िया बात है। आगे देखें विल्हेम वॉरिंगर, इन्हें क्या बोला है, देखिए बहुत टेंशन में अंकल, ठीक है। तो कलात्मक अनुभूति का सामान्य मूल्य आत्ममुक्ति है। The common root of artistic feeling is a self liberation. अपनी आत्म से मुक्ति ही क्या है, उसका मेन रूट है, किसका, कला का, ठीक है। इसका भी मुझे ढंग से कुछ बता नहीं पाई है, अंकल ने पहले ही फेस देख के डर लग गया था तो इसलिए कुछ बोल ही नहीं पाई इनके लिए। तो आपको अगर कुछ <laughs> आपको अगर कुछ जमता हो तो बताइएगा, और comments section में बिल्कुल वेट करूँगी अपने नई कुछ आपकी ट्रिक्स जो भी कुछ एक्सपेरिमेंट करें आप उसके लिए, ठीक है। आगे देखें हर्बर्ट रीड, हर्बर्ट रीड बहुत बढ़िया बुक है, इनकी बुक्स बहुत अच्छी लिखे हैं और पढ़िएगा, बहुत अच्छे हैं। मतलब कला हमारे मानसिक ही नहीं शारीरिक तथा बौद्धिक सृष्टि के पक्षों से जुड़ी रहती है। Art is not only related to our mental but also to the aspects of physical and mental creation. ठीक है, सिर्फ अपने सॉरी सिर्फ अपने दिमाग की चीज़ से नहीं जुड़ी रहती है, बल्कि हमारा आ, मतलब इंग्लिश में थोड़ा सा कंफर्म मेंटल मेंटल सेम हो गया, लेकिन हम बोलेंगे सिर्फ दिमाग से ही नहीं जुड़ी रहती, जबकि हमारी आ, एक फ़िज़िकल और हमारी जो शारीरिक एक वो रहती है सृष्टि, उनके पक्षों से भी जुड़ी रहती है। तो हम क्या बोलेंगे इसको, रीड रीड कर, रीड से याद आता है बुक, और बुक रीड करके, बुक रीड करके हम सिर्फ मानसिक ही नहीं बल्कि अपनी भौतिक और शारीरिक क्रिएशन भी करते हैं, ऐसा बुक रीड करके, ठीक है। तो इनने इन तीनों चीज़ को फोकस किया है हर्बर्ट रीड ने। आर जी कोलिंगवुड, तो क्या बोले हैं भाई, ये कला का पुनः प्रस्तुतिकरण नहीं होता, ART डज नॉट रिप्रोड्यूस। तो हम क्या बोलेंगे, देखिए कला के वो क्या बोलते हैं, उसका वापस पुनः प्रस्तुतिकरण नहीं होता। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक ART का अगर हमने प्रिंट निकाल लिया है ना, हमने उसको मीन्स उसका कॉपी कर लिया, उसको वो कर लिया, तो इनके अकॉर्डिंग वो ART नहीं है। वो ART क्या है, जो ओरिजिनल चीज़ थी। तो इनने ऐसा बोला है, इनने और भी बहुत सारी डेफिनेशन दी है कि एक थी तो मैंने देख लिया कि art does not reproduce, reproduce नहीं कर सकती। तो इनने जो रिप्रोड्यूस वाली चीज़ बोली है, किसने बोली है, आर जी कोलिंगवुड ने, और आर से आप याद रख लीजिए रिप्रोड्यूस, ठीक है। तो देखूँ और है, ओके। तो ये थोड़ा सा डेफिनेशंस थी किसकी दोस्तों, कला की western perspective से, है ना, जो अंग्रेजी लोग <laughs> बहुत सारी चीज़ें हमको याद नहीं रह पाती है, तो थोड़ा सा कोशिश की थी कि कुछ संग्रह करके आपको बताएं। तो इस तरह से थोड़ा पढ़िए और समझ के ज़रूर पढ़िए। मीन्स कोई भी अगर आप ट्रिक नहीं करते हैं, आपको वो रटने वाली चीज़ भी नहीं, तो उसको समझिए, समझ के आप करेंगे तो बहुत अच्छे से होएगा। तो उसको समझिए, हर डेफिनेशंस को पढ़िए, मज़ा आता है। और अब हमारा ये क्या था, हमारा ये western perspective का ART DEFINITIONS हो चुकी हैं। अब जो हम लेके आएंगे, अब हम आएंगे डेफिनेशन ऑफ ART, लेकिन इंडियन perspective से। बहुत हमारे भारतीय दार्शनिक ना, हाँ, philosophers ने भी बहुत अच्छी अच्छी डेफिनेशंस दी है, बहुत अच्छे से। मतलब जो उनने बोलूँगी मैं, अभी जब हम लोग वो पढ़ते हैं, लिटरेचर पढ़ते हैं, मतलब लिटरेचर में जो हम ART का वो पढ़ते हैं, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, है ना। सब चीज़ जो हम पढ़ते हैं वो चित्र सूत्र हम देख लें, चित्र लक्षण देखें, बहुत अच्छा लगता है। तो ऐसे ही उन्होंने डेफिनेशंस भी बहुत बढ़िया बढ़िया दिए, मज़ा आएगी। तो अब हम लोग आ, मतलब इससे नेक्स्ट अभी तो गोथिक का भी बहुत जल्दी जो लास्ट पार्ट है बस अबाउट टू रेडी है, रेडी करके उसको आपके सामने लाएंगे। लेकिन ये भी आप पढ़ना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए, बुक रीडिंग कीजिए, बहुत यूज़फुल रहेगा, ठीक है। तो उम्मीद है आपको आज की ये थोड़ी बहुत डेफिनेशंस अच्छी लगी होंगी। आ, कैसी लगी comments section में लिख के प्लीज़ बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये सब चीज़ें बोलना ज़रूरी होती है इसलिए बोल रही हूँ, ठीक है। बाकी मुझे पता है आप लोग बहुत सपोर्ट कर रहे हैं and thank you so much for the support. लेकिन बस यही चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसकी ज़रूरत हो तो वो पूरी कर सकें, ठीक है। तो जल्दी आपके लिए आपका बढ़िया सा वीडियो लेके आएंगे। कौन सा वाला जल्दी बताओ, इंडियन perspective वाला, आ, उनका ART की DEFINITIONS, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, wish you very all the best to all of you, thank you so much.